हेलो फ्रेंड्स सुक्समेदी चैनल में आप सभी का स्वागत है ग्रिशम कालिन समस्याओं से बचने के लिए या कहें कि गर्मी से बचने के लिए खास प्रयोग वीडियो शुरू करने से पहले करना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब के साथ गंटी है जिसे प्रेस करें ताकि कोई भी इंपोर्टेंट वीडियो मिस न हो तो फ्रेंड्स गर्मियों से बचने के लिए खास प्रयोग इस मोसम में तली हुई चीजे नहीं खानी चाहिए लाल मिर्च, अद्रक, खटी लसी बहुत नुकसान करते हैं इस मोसम में तो खीरा खाओ जिसको भी गर्मी लग गई हो आंखे जलती हो वह मुलतानी मिटी लगा के थोड़ी देर बैठे और फिर सनांग कर ले तो शरीर की गर्मी निकल जाएगी सिर्दर्द भी दूर हो जाएगा पीपल के पेड में पित शमन का समर्थ्या होता है इसके कोमल पत्ते यानि कपोलों का बना 10 ग्राम मुरब्बा खालें कैसी भी गर्मी हो शान्त हो जाएगी इसका मुरब्बा बनाने की विदी पीपल के 250 ग्राम लाल कोमल पत्तों को पानी से धोकर उबाल ले फिर पीस कर उसमें ब्राबर मात्रा में मिश्री वे देसी गाएं का 50 ग्राम घी मिलाकर धीमी आज़ पर सेक ले गाड़ा होने पर जब घी छोड़ने लगे तब नीचे उतार कर ठंडा करके किसी साफ बरतन इसके लिए कांच की बनी बनी जादा उत्तम है में इसे शुक्षित करके रख लें सुबै और शाम इसे 10-10 ग्राम दूद के साथ लें जिसको भी गर्मी लगे वह तरबूज अच्छी तरह से खाई फोड़े फुनसी हो गए हो तो पालक, गाजर, ककड़ी का रस और नारिल पानी के प्रयोग में लाने से फोड़े फुनसी ठीक हो जाती है जो नंगे सिर धूप में घूमते हैं, उनकी आंखें कमजोर हो जाती है बुड़ापा और बहरापन जल्दी आ जाता है धूप में नंगे पैर और नंगे सिर कभी नहीं घूमना चाहिए जो तीर्थ याता करने जाते हैं उन्हें भी नंगे पैद नहीं घूमना चाहिए घुमोरिया हो गया हो तो नीम के 10 ग्राम फूल वे थोड़ी मिश्री पीज कर पानी में मिलाकर खाली पेट पी लें इससे घुमोरिया शिगर गायब हो जाएगा मुलतारनी मिट्टी लगाकर सनान करने से भी घुमोरिया ठीक हो जाती है नारियल के तेल में नीम्बू का रस मिलाकर लगाने से भी घुमोरिया गयब हो जाती है पलाश के फूलों के 50 ग्राम काड़े में थोड़ी मिश्री मिलाकर पीने से भी गर्मी भाग जाती है फ्रेंट्स आज मैंने आपको बताया है ग्रिशम कालिन समस्याओं से बचने के लिए खास प्रयोग I hope आज की इंफ्रमिशन आपको पसंद आई होगी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें जहां भी आप लोगों से मिलते जुलते हैं Twitter, WhatsApp, Facebook मिलते हैं कल ऐसे ही एक वीडियो के साथ तब तक आप सब को जैश्री कृष्णा